दोस्तो आज पाकिस्तान और नीदर्लेंड्स के बीच वर्ल्ड कब 2023 का दूसरा मुकाबला खेला गया और यहाँ बेहद ही रोमांचक रहा एक समय ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान मैच आसानी से जीट जाएगी लेकिन फिर नीदर्लेंड्स की टीम ने पाकिस्तानी गेंदबाजों का डटकर मुकाबला किया इस वीडियो में हम आपको इस रोमांचक मैच की पूरी हाइलाइट्स बताएंगे तो इस वीडियो को अंग तक जरूर देखे दोस्तों इस मुकाबले में नीदर्लेंड्स ने टॉस जीट कर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया और पाकिस्तान की शुरुआत बेहत आउट हुए यहां से मोहमद रिजवान ने सौच शकील के साथ तीन को संभाला और चौथे विकेट के लिए 120 रनों की साजेदारी निभाई दोनों बल्लेबाजों ने 68 रनों की पारी खेली और तीन को 150 के पार पहुँचाया लेकिन 39 वे ओवर में 158 के स्कोर पर शकील के आउट होने के बाद नीदरलैंड ने मैच में फिर से वापसी की पाकिस्तान का स्कोर तीन विकेट पर 158 रन से 32 वे ओवर में 6 विकेट पर 188 रन हो गया और रिजवान के अलावा इफ्तकार एहमद भी आउट होगे आपको बता दें कि इसके बाद मोहमद नवाज ने फिर से मैच में वापसी की आपको बता दें कि 47 वे ओवर में 267 के स्कोर पर पाकिस्तान को नौवा जटका लगा और मोहमद नवाज रन आउट हो गए हरीश राव और शाहीन आफ्रीदी ने टीम को 280 के पार पहुँचाया लेकिन 9 वे ओवर की आखिरी गेन पर के आउट हो अच्छी रही दोनों ओपन स्विक्रमजीत सिंह और मैक्स दोर ने टीम को अच्छी शुरुआत दिलाई पाच ओवर में दोनों ने तेजी से बल्लेबाजी करते हुए लगभग 30 रन ठोक दिये थे लेकिन फिर छटे ओवर में हसंद अली ने मैक्स ओर्डर को आउट कर पा सानी से कुचल देंगे लेकिन फिर इसके बाद विक्रमजीत सिंह और बस दिलेड ने जो बल्लेबाजी की जी हां इन दोनों ने जो बल्लेबाजी की उसने पाकिस्तान की टीम को दबाव में डाल दिया तो उन्होंने बड़ी शांदार अंदास से बल्लेबाजी की और पाक वीर विक्रम सिंग ने अपना शांदार अर्धरशतर भी पूरा कर लिया नेकिन फिर 24 में ओवर में नीदर्लैंड्स को तीसरा जटका लग गया। उपनर विक्रम जीत सिंग अर्धरशतर बना कर आउट हो गये। उन्हें शादा ठान पवेलियर भेजा। वो बावन रन बना कर आउट हो गये। इस पाटनाशिप के तूटने के बाद नीदर्लैंड्स ने लगातार अपने विकेट गवाए। देखते ही देखते नीदर्लैंडस का 133 के स्कोल पर पाँच विकेट गिर गए और पाकिस्तान की टीन ने मैच में शांदार वापसी की। हाला कि नीदरलैंड के लिए बेस्ट डीलेक छोर पर तिके हुए थे और शांदार बल्लेबाजी कर रहे थे। देखते ही देखते उन्होंने अपनी पचास भी पूरी कर ली और नीदरलैंड को जीत की ओर ले जा रहे थे। अग पाकिस्तान की जीत के सामने बेस्ट लीडर अगर पाकिस्तान को यहां मैच जीतना था तो उन्हें बेस्ट लीडर को उनकी विकेट की सक्त जरूरत थी लेकिन बेस्ट लीड जबरदस्त ले में दिख रहे थे और ऐसा लग रहा था कि वहां अपनी टीम को जीत दिलाकर ही रहेंगे लेकिन फिर 34 वे ओवर में मुहमद नवाज ने बेस्ट लीडर को प्लीन बोल्ड करके पाकिस्तान को सबसे बड़ी सफलता दिलाई आपको बता दे की बेस्ट डील इडी ने 67 रनों की शांदार पारी खेली 170 के स्कोर पर नीदरलेंड्स के साथ विकेट गिर चुके थे और आखिरी 15 ओवर में उन्हें जीत के लिए 119 रनों की जरूरत थी जो की यहां से काफी मुश्किल दिख रहा था लेकिन यहां पर मारना पड़ेगा नेदरलेंड्स पाकिस्तानी गेल बाजों का उन्होंने डटकर सामना किया और उनके पसी ने चुड़ा दिये दोस्तों आपके हिसाब से इस मैच के टर्निंग पॉइंट क्या था? कमेंट कर जरूर बताईएगा